नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar के इन छह हस्तियों को मिला संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार। BPSC ने जारी किया परीक्षा कैलेंडर। Bihar के इन IAS को मिली प्रोन्नति। उर्दू, अरबी व फारसी के पच्चीस हजार शिक्षकों के चयन के लिए होगी विशेष TET और STET. ऑस्ट्रेलियाई कप्तान पैट कमिंस हुए बाहर। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar के इन छह हस्तियों को मिला संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार। देश की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित भव्य समारोह में Bihar के छह हस्तियों को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बता दें कि Bihar के जिन छह हस्तियों को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, उनमें Bihar के चर्चित नाटककार और रंगकर्मी हृषिकेश सुलभ, लोक गायिका रंजन झा, चर्चित ठुमरी गायिका कुमुद झा दीवान, वरिष्ठ अभिनेता नीलेश्वर मिश्रा, वरिष्ठ नाट्य निर्देशक मिथिलेश राय और दरभंगा घराने के वरिष्ठ ध्रुपद गायक तथा इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय के संगीत शिक्षक पंडित प्रेम कुमार मल्लिक के नाम शामिल है। इन सभी लोगों को राष्ट्रीय पुरस्कार समेत एक लाख रुपए, अंगवस्त्र और ताम्रपत्र भी भेंट किया गया है। BPSC ने जारी किया परीक्षा कैलेंडर। Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा परीक्षा कैलेंडर जारी कर दिया गया है, जिसके अनुसार BPSC अड़सठवीं पीटी परीक्षा का रिजल्ट 27 March को घोषित किया जाएगा। तो वहीं BPSC सड़सठवीं मुख्य परीक्षा का रिजल्ट 14 मई को जारी किया जाएगा। इसके अलावा सीडीपीओ मुख्य परीक्षा का रिजल्ट 13 अप्रैल को जारी किया जाएगा और ऑडिटर की मुख्य परीक्षा का रिजल्ट 18 March को जारी किया जाएगा। इसके साथ ही असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर मुख्य परीक्षा का रिजल्ट 30 मई को जारी किया जाएगा। वहीं इन सब के अलावा BPSC की असिस्टेंट की प्रारंभिक परीक्षा 28 अप्रैल को और 32वीं न्यायिक सेवा पीटी परीक्षा 4 जून को आयोजित की जाएगी। Bihar को March में मिलेगी बड़ी खुशखबरी। March महीने में Bihar को एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। बता दें कि Bihar सरकार के जल संसाधन विभाग के सचिव संजय कुमार अग्रवाल को पत्र लिख केंद्रीय सिंचाई और शक्ति मंडल के सचिव ए के दिनकर के द्वारा कहा गया है कि 3 March को दिल्ली में सीबीआईपी पी दिवस के दिन Bihar की महती परियोजना गंगा जलापूर्ति योजना और फल्गु नदी पर रबर डैम यानी गयाजी डैम के निर्माण योजना को चयन केंद्रीय सिंचाई और शक्ति मंडल सीबीआईपी अवार्ड 2022 समारोह पूर्वक प्रदान किया जाएगा। बता दें कि इस दौरान कार्यक्रम में केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह भी मौजूद होंगे। मालूम हो कि Bihar की योजना का चयन इस प्रतिष्ठित राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए जल संसाधन, ऊर्जा और अपारंपरिक ऊर्जा के क्षेत्र में बेहतर कार्य करने के लिए दिया जा रहा है। Bihar के पुलिसकर्मियों को मिली बड़ी खुशखबरी। Bihar सरकार के द्वारा Bihar के पुलिसकर्मियों को खुशखबरी देते हुए पुलिसकर्मियों के लिए चलने वाली विभिन्न कल्याण योजनाओं में मिलने वाली राशि को बढ़ाने का निर्णय लिया गया है। यानी कि अब पुलिसकर्मी के बच्चों और परिवार वालों के चिकित्सा और पढ़ाई समेत अन्य मौकों पर दी जाने वाली राशि को दो गुना कर दिया जाएगा। इसके साथ ही 24 पुलिसकर्मी के प्रस्ताव को भी मंजूरी दे दी गई है। बता दें कि यह फैसला पुलिस मुख्यालय में हुई बैठक में डीजीपी आर एस भट्टी की अध्यक्षता में लिया गया है।
इसके साथ ही पुलिस सहायक एवं कल्याण दो से साठ आवेदनों को मंजूरी दी गई है और सात दशमलव चार शून्य लाख रुपए का भुगतान भी दिया गया है। अब कोई भी बनवा सकता है Ayushman Bharat health Abha account. अब Bihar में किसी भी व्यक्ति को अपनी हेल्थ से जुड़ी हिस्ट्री को साथ में लेकर चलने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि अब कोई भी व्यक्ति अपना Ayushman Bharat health Abha account बनवा सकता है, जिसके बाद वह व्यक्ति देश के किसी भी हिस्से में अपना इलाज करवाता है तो उसे डॉक्टर को सिर्फ अपना अकाउंट नंबर बताना होगा और फिर डॉक्टर के सामने उसके अकाउंट के जरिए उसकी पूरी मेडिकल हिस्ट्री सामने आ जाएगी। इसके साथ ही इस अकाउंट की मदद से मरीज किसी भी चिकित्सक से टेलीमेडिसिन या ऑनलाइन इलाज का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। बता दें कि केंद्र सरकार के द्वारा Bihar में बीस लाख इकतीस हजार आभा अकाउंट बनाने का टारगेट किया गया है, जिसे तेरह अप्रैल तक पूरा किया जाना है। Bihar के इन IAS को मिली प्रोन्नति। Bihar सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से जारी अधिसूचना में चौदह IAS अधिकारियों को प्रोन्नति दी गई है, जिसमें पंचायती राज के प्रधान सचिव मिहिर कुमार सिंह और उद्योग विभाग के प्रधान सचिव संदीप पौंड्रिक के नाम शामिल है। इनके साथ ही कई अन्य अधिकारी हैं जो कि सेवानिवृत्त हो चुके हैं, जैसे उदय सिंह कुमावत, राणा अवधेश कुमार, अनवर आलम, अशोक कुमार सिंह, वीरेंद्र कुमार पांडे, कमलेश्वर प्रसाद सिंह, भृगुनाथ उपाध्याय, कुमार आनंद का नाम शामिल है। हालांकि दयानंद प्रसाद, मुरलीधर राय, ओम एस एम बंदे और भृगुनाथ द्विवेदी के मामला विचलित होने की तिथि को सेवानिवृत्त रहने के कारण इनकी प्रोन्नति नहीं हो पाई है। अब Bihar में Cyber crime पर ऐसे लगेगी लगाम। Bihar में लगातार Cyber crime से जुड़ी घटनाओं की संख्या में बढ़ोतरी होती जा रही है। इसी को देखते हुए अब Cyber crime पर नकेल कसने के लिए राज्य सरकार के द्वारा एक बड़ा फैसला लिया गया है। दरअसल अब राज्य सरकार के द्वारा राज्य में साइबर से जुड़ी शिकायतों की शिकायत करने के लिए 24 घंटे काम करने वाली हेल्पलाइन की शुरुआत करने का ऐलान कर दिया गया है। बता दें कि आर्थिक अपराध इकाई के एडीजी नयर हुसैन खान के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस हेल्प डेस्क की शुरुआत छब्बीस फरवरी से होगी और एक सौ बारह की तर्ज पर काम करने वाली हेल्पलाइन सेवा डायल उन्नीस सौ तीस शुरू की जाएगी। उर्दू, अरबी व फारसी के पच्चीस हजार शिक्षकों के चयन के लिए होगी विशेष TET और STET. Bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा अफसरों को निर्देश दिया गया है कि वे पंद्रह दिनों के अंदर विशेष TET तथा STET के लिए नियमावली और कार्य योजना को बना ले, ताकि Bihar के प्राइमरी से लेकर उच्च माध्यमिक स्तर के स्कूलों में उर्दू, फारसी तथा अरबी विषय के शिक्षकों के पदों पर नियुक्ति के लिए विशेष TET और STET हो। TET के लिए उर्दू, फारसी और अरबी विषयों के कक्षा एक से पाँच तक के लिए पेपर एक तथा कक्षा छह से आठ पेपर दो होगा। STET के उर्दू, फारसी और अरबी विषय के कक्षा नौ से दस के लिए पेपर एक तथा कक्षा ग्यारह से बारह के लिए पेपर दो होगा। कुल मिलाकर आने वाले दिनों में उर्दू, अरबी और फारसी विषयों में करीब पच्चीस हजार पदों पर नियुक्ति की जाएगी।
पूर्व मध्य रेल के जोनल कार्यालय में CBI की बड़ी कार्रवाई। बीते दिन CBI की टीम के द्वारा Bihar के हाजीपुर में पूर्व मध्य रेल के जोनल कार्यालय में बड़ी कार्रवाई की गई है। टीम ने रेलवे के चीफ कंट्रोलर अभय कुमार के ऑफिस और उनके ठिकानों पर कई घंटे तक छापेमारी की और फिर रेलवे कर्मचारी को CBI की टीम अपने साथ हिरासत में लेकर चली गई। इस दौरान CBI की टीम के द्वारा अभय कुमार से करीब एक घंटे तक पूछताछ की गई। इसके साथ ही CBI की टीम ने सोनपुर मंडल रेल हॉस्पिटल के मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी मनोज कांत गुप्ता से भी रात एक ग्यारह बजे तक पूछताछ की। इस रेड को लेकर सीपीआरओ वीरेंद्र कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि अब तक इस बात की पूरी जानकारी नहीं मिली है कि यह छापेमारी किस लिए की गई है और किन किन लोगों से पूछताछ की गई है। Neha Singh Rathore के समर्थन में उतरे Bihar के ये मंत्री। इन दिनों भोजपुरी लोक गायिका Neha Singh Rathore के गाए गानों को लेकर राजनीतिक गलियारों में सरगर्मी बनी हुई है। वहीं अब Neha Singh Rathore के समर्थन में बीते दिन Bihar सरकार के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री जमा खान उतरे। उन्होंने कहा कि Neha Singh Rathore एक लोक गायिका है, अगर वह अपने गीतों के माध्यम से लोगों को सजग करने की कोशिश कर रही है तो इसमें गलत क्या है। सरकार के द्वारा उन्हें जो नोटिस भेजी गई है वह सरासर गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। Bihar में भी उन्होंने हम लोगों के लिए गीत गाया था तो क्या हम उस समय हमने भी उन्हें नोटिस थमाया था। उन्होंने कहा कि अगर कानपुर देहात में लोग जले हैं, मरे हैं तो जाहिर सी बात है कि लोग कुछ तो बोलेंगे। अगर Bihar में भी कोई हादसा होता है तो लोग अपने तरीके से अपनी बातों को रखते हैं, तो क्या हम लोग कार्रवाई करते हैं। गायिका को नोटिस थमाने से बेहतर सरकार को इस मामले पर कार्रवाई करनी चाहिए। झारखंड हाईकोर्ट में लालू यादव समेत सजायाफ्ता की सजा बढ़ाने के मामले में आंशिक सुनवाई। बीते दिन गुरुवार को झारखंड हाईकोर्ट के जस्टिस रंगन मुखोपाध्याय व जस्टिस अंबुजनाथ की खंडपीठ के द्वारा चारा घोटाला मामले में सजायाफ्ता Bihar के पूर्व सीएम और राजद सुप्रीमो लालू यादव सहित अन्य की सजा बढ़ाने के मामले में दायर याचिका पर आंशिक सुनवाई की गई, जिसमें कोर्ट के द्वारा इस मामले की अगली सुनवाई के लिए चार सप्ताह के बाद की तारीख निर्धारित की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि देवघर कोषागार से अवैध निकासी मामले में लालू यादव समेत सजायाफ्ता को तीन से छह साल की सजा दी गई है। इन्हीं सजायाफ्ता में तीन की मौत भी हो चुकी है। वहीं लालू यादव को इस मामले में साढ़े तीन साल की सजा मिली है, जबकि उन्हें अधिकतम सात साल की सजा मिलनी चाहिए। नित्यानंद राय का नीतीश तेजस्वी को चुनौती। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री और बीजेपी नेता नित्यानंद राय के द्वारा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को सीधी चुनौती दी गई है। उन्होंने कहा कि अगर नीतीश तेजस्वी के अंदर हिम्मत है तो वह इसी साल यानी कि 2023 में ही विधानसभा का चुनाव करा के देख ले। उन्हें अपनी ताकत का पता चल जाएगा, उन्हें यह पता चल जाएगा कि जनता किसके साथ है। इसके साथ ही उन्होंने यह भी दावा किया है कि 2024 लोकसभा चुनाव में महागठबंधन का सत्ता सुपड़ा साफ हो जाएगा। नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव की बातों पर अब किसी को भरोसा नहीं रहा। दोनों कब क्या बोलेंगे और क्या करेंगे यह कहना मुश्किल है। इनकी बातों से लोगों के बीच काफी भ्रम फैला है।
मुख्यमंत्री की कुर्सी को लेकर गिरिराज सिंह का बयान। Bihar में दिन प्रतिदिन मुख्यमंत्री की कुर्सी के लिए सरगर्मी बढ़ती जा रही है। इसी बीच अब केंद्रीय गृह मंत्री गिरिराज सिंह ने बेगूसराय में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और सीएम पद की कुर्सी को लेकर अपना बयान दे दिया है। उन्होंने कहा कि अगर नीतीश कुमार मुख्यमंत्री की कुर्सी खुद तेजस्वी यादव को नहीं सौंपेंगे तो तेजस्वी यादव खुद रातों रात इनकी गद्दी पलटने का काम करेंगे। उन्होंने कहा कि आज की तारीख में नीतीश कुमार की वैल्यू लोगों की नजर में गिर गई है। आज के दौर में लोगों के मन में उनकी विश्वसनीयता पर कई सवाल खड़े हो गए हैं। नीतीश कुमार को लगता था कि केसीआर उनका नाम प्रधानमंत्री के लिए प्रस्तावित करेंगे, लेकिन अगर देखा जाए तो उनका नाम प्रधानमंत्री पद के लिए कोई नहीं ले रहा है। नीतीश कुमार अब अपने अंतिम राजनीतिक यात्रा पर नहीं बल्कि बुढ़ापे की तीर्थ यात्रा पर निकलेंगे। ऑस्ट्रेलियाई कप्तान पैट कमिंस हुए बाहर। ऑस्ट्रेलिया की टीम को बड़ा झटका लग गया है। दरअसल आज ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम के द्वारा यह घोषणा कर दी गई है कि पैट कमिंस भारत के खिलाफ तीसरे टेस्ट मैच से ही बाहर हो गए हैं। वहीं अब इनकी गैर मौजूदगी में ऑस्ट्रेलियाई टीम की कप्तानी स्टीव स्मिथ करेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच एक March से इंदौर के होलकर स्टेडियम में तीसरा टेस्ट मैच खेला जाना है। मिली जानकारी के अनुसार पैट कमिंस की मां बीमार है, जिस वजह से उन्हें वापस लौटना पड़ा। वहीं अब उम्मीद जताई जा रही है कि अहमदाबाद में होने वाले चौथे टेस्ट में कमिंस लौट सकते हैं। अगर कमिंस उस दौरान भी नहीं लौटे तो चौथे टेस्ट मैच की भी कप्तानी स्टीव स्मिथ के द्वारा ही निभाई जाएगी। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उपेंद्र कुशवाहा, योगेंद्र रजक, कविता कुमारी, मोहम्मद नौशद राजा, नुन्नू गोलू कुमार, अंशु प्रिया कुमारी, संजना सैलजा कुशवाहा, शंकर मुखिया, महमूद अंसारी, नीतीश कुमार, अनवर करीम खान, अर्जुन राम, रविशंकर, विकास कुमार सिंह। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Ayushman Bharat health Abha account बनवाने से लोगों को क्या फायदा मिलेगा? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।